Hello everyone, the online Guru में मैं Sunil Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, Rajasthan budget for the session 2022-23 announce किया जा चुका है। हमारे प्रीवियस सेशन में हमने दो इम्पॉर्टेंट सेशन अपलोड किए थे जो इसके एनालिसिस पे थे, इसके विश्लेषण पे थे। उसके बाद एक सेशन हम इस पे MCQ question, multiple choice question जो कि आपके एग्जाम में आते हैं उसी टाइप में अपलोड कर चुके हैं। और आज के इस सेशन में आपका जो MCQ है उसका पार्ट सेकंड आपके सामने प्रेजेंट कर रहे हैं। ऐसे ही इम्पॉर्टेंट सेशंस हम रेगुलर बेसिस पे आपके लिए लेकर आते हैं, तो अगर आप भी उन्हें देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। और साथ ही साथ ये सेशन अगर आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज का सेशन स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको Unacademy से इंट्रोड्यूस करवाना चाहूँगा। ये इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। इसकी मदद से आप राजस्थान के एग्जाम इजीली क्रैक कर सकते हैं। इसके लिए आपको नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन से Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है। लॉगिन या साइन अप कीजिए, अपने गोल को सिलेक्ट कीजिए, अपना लैंग्वेज सिलेक्ट कीजिए और फ्री क्लासेस के लिए हमारे कोड को जो कि ONLINEGURU है आप वहां पे यूज कीजिए। अगर आप रीट लेवल वन या लेवल टू के लिए प्रिपरेशन करते हैं तो फ्री प्रैक्टिस टेस्ट सीरीज आपके पास उपलब्ध है every Monday, every Tuesday and Wednesday. Timings आप नोट डाउन कर लीजिएगा। और अगर आप Rank 1 लाते हैं तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ का Amazon वाउचर भी जीत सकते हैं। इसी के साथ अगर आप रीट लेवल सेकंड के लिए भी हैं, चाहे साइंस मैथ्स की कैटेगरी में हैं, तो भी आपके लिए प्रैक्टिस टेस्ट पेपर है जो एवरी थर्सडे और फ्राइडे को ऑर्गेनाइज किया जाएगा। साथ ही साथ अगर आप राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की प्रिपरेशन करते हैं तो भी फ्री प्रैक्टिस टेस्ट सीरीज आपके लिए उपलब्ध है। Unacademy ज्वाइन करने के बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि आप लाइव अपने घर से पढ़ सकते हैं, कोर्स का अनलिमिटेड एक्सेस आपके पास रहेगा, इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स आपको मिलेंगे और भी बहुत सारी चीजें। आप Unacademy राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के योद्धा बैच में भी एनरोल कर सकते हैं, जहां पे plus test series every Sunday आपके लिए उपलब्ध है। इसी के साथ वेरियस एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन के लिए आप Unacademy से जुड़ सकते हैं। और अगर आप हमारे कोड को यूज करते हैं तो आपके subscription पे आपको इंस्टेंटली टेन परसेंट का discount भी वहां पे दिया जाएगा। साथ ही साथ आप Unacademy को इनके वेरियस प्लेटफॉर्म्स पे भी फॉलो कर सकते हैं, जो कि यूट्यूब और टेलीग्राम पे है। इन सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, तो ज्वाइन कीजिएगा।
देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि rajasthan budget 22-23 के अनुसार जयपुर मेट्रो बड़ी चौपड़ से लेकर दिल्ली आगरा हाईवे पर ट्रांसपोर्ट नगर तक जिस फेज का निर्माण किया जाएगा वो कौन सा है। तो देखिए पहले के बजट में फेज वन ए और वन बी का कार्यक्रम पूरा हो चुका है, तो उसे छोड़ते हुए अब दो नए फेज यहाँ पे बताए गए हैं। पहला तो देखिएगा, एक जो है आपका बड़ी चौपड़ से दिल्ली आगरा हाईवे ट्रांसपोर्ट नगर तक वाला जो है उसका नाम दिया गया है वन सी, और इसी टाइप में एक आ जाता है वन डी। और वन डी के बारे में अगर बात करें तो वन डी कहाँ से होगा, तो ये हो जाएगा मानसरोवर से, ठीक है, मानसरोवर से 200 फीट बाईपास, 200 फीट बाईपास के रीजन पर जो अजमेर रोड है, ठीक है, अजमेर रोड है, वहां तक जो फेज होगा उसका नाम क्या दिया गया, वन डी दिया गया। तो यहाँ पे टोटल वन सी और वन डी के लिए गवर्नमेंट एक हजार एक सौ पिचासी करोड़ रुपए का बजट प्रावधान उपलब्ध करवा रही है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है बजट 22-23 के अनुसार बॉटनिकल गार्डन की स्थापना के लिए कितने का प्रावधान किया गया है। तो देखो एक तो राजस्थान में पहले से उपलब्ध है विश्व वानिकी उद्यान, ठीक है, विश्व वानिकी उद्यान कहाँ पे है, तो जयपुर के झालाना डूंगरी के अंदर स्थित है। इसी टाइप में इसी के तर्ज पे अब क्या किया जाएगा, एक तो बनाया जाएगा जोधपुर में, सेकंड घोषणा की गई है बीकानेर के अंदर, थर्ड घोषणा की गई है कोटा के अंदर, फोर्थ है आपका उदयपुर के अंदर, फिफ्थ है आपका भरतपुर के अंदर और सिक्स्थ हो जाएगा अजमेर के अंदर। इनके लिए टोटल कितने 30 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया। कितने जगह हैं, 1 2 3 4 5 और 6, कितने स्थान, 6 नए बॉटनिकल गार्डन बनाने की घोषणा की गई है। बजट 2022-23 के अनुसार ई वेस्ट रिसाइकलिंग पार्क कहाँ खोला जाएगा, तो देखो जो ई वेस्ट होता है जो कि आपके मोबाइल, लैपटॉप एटसेट्रा का कचरा होता है, उसका निस्तारण करने से रिलेटेड गवर्नमेंट क्या लेकर आ रही है, एक तो ई वेस्ट डिस्पोजल पॉलिसी, ठीक है, ई वेस्ट डिस्पोजल पॉलिसी लेकर आ रही है और इसी पॉलिसी के तहत जयपुर के अंदर क्या किया जाएगा, ई वेस्ट रिसाइकलिंग पार्क खोला जाएगा और इसके लिए गवर्नमेंट ने अभी 50 करोड़ रुपए का जो प्रारंभिक निवेश है उसकी घोषणा की है।
बजट 22-23 के अनुसार पर्यटन विकास कोष की राशि कितनी होगी? तो देखिए, सबसे पहले तो 2021-22 की बात कर लें, वहां पे 500 करोड़ रुपए जो है वो गवर्नमेंट ने घोषित किया था। अब उसको बढ़ाते हुए 2022-23 के अंदर गवर्नमेंट 1000 करोड़ रुपए जो है वो यहाँ पे व्यय करने वाली है। और ये जो 1000 करोड़ है इसको दो भागों में बांट लीजिए। 400 करोड़ जो है वो क्या किया जाएगा, ब्रांडिंग के अंदर खर्च किए जाएंगे, और बचे हुए जो 600 करोड़ है वो आपके मूलभूत सुविधा यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर को विकसित करने के लिए किया जाएगा। तो ओवरऑल कितने का बजट दे दिया, 1000 करोड़ का यहाँ पे बजट उपलब्ध करवाया गया। बजट 22-23 के अनुसार वागड़ टूरिस्ट सर्किट में किन स्थानों का विकास किया जाएगा? तो देखो वागड़ टूरिस्ट स्थान, ठीक है, वागड़ टूरिस्ट स्थान में कौन कौन आएंगे? डूंगरपुर और बांसवाड़ा यहाँ पे शामिल किया जाएगा। इसमें कुछ प्रमुख स्थान है जैसे कि एक तो मानगढ़ धाम हो जाता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा क्या है, देव सोमनाथ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। देव सोमनाथ के बाद आप बोल सकते हैं बैणेश्वर, वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। फिर हो जाता है गलिया कोट, ये इंपॉर्टेंट स्थान है। अर्थुना नाम का एक प्लेस है, वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। त्रिपुरा सुंदरी, त्रिपुरा सुंदरी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। और क्या है, कडाना और माही सागर, ठीक है, माही बजाज सागर जो है वो यहाँ पे है। और इसी पे एक क्या है, कागदी पिकअप, कागदी पिकअप है। इसी के साथ साथ क्या है यहाँ पे घोटिया अंबा है। तो इन सभी जगहों को क्या किया जाएगा, एक सर्किट बनाया जाएगा और उसका नाम क्या रखेंगे, वागड़ टूरिस्ट सर्किट रखेंगे, जो कि डूंगरपुर और बांसवाड़ा के क्षेत्रों के विकास के लिए, पर्यटन के लिए बनाया जा रहा है। बजट 22-23 के अनुसार निम्न में से किस स्थान पर सैनिक कल्याण भवन बनाया जाएगा? तो देखो, एक तो जितने भी क्या हो जाते हैं, सैनिक हो जाते हैं, उन सभी के लिए, जितने भी भूतपूर्व सैनिक हैं, भूतपूर्व सैनिक हैं उनके लिए, ठीक है। इसी के साथ साथ जितने भी क्या हैं, शहीद सैनिकों की विधवाएं हैं, उन सभी के लिए, ठीक है, उनकी जो विधवाएं हैं और साथ ही साथ उनका जो परिवार है एवं परिवार, उन सभी के लिए, ठीक है, उनके परिवारों के लिए क्या किया जा रहा है, सैनिक कल्याण भवन बनाया जाएगा। और ये कहाँ बनाया जाएगा, तो जयपुर के अंदर बनाया जाएगा और इसके लिए 20 करोड़ रुपए का व्यय किया जाना है।
Rajasthan budget 22-23 के अनुसार मुख्यमंत्री कृषक साथी योजना की राशि को 2000 करोड़ से बढ़ाकर कितना कर दिया गया? तो देखो, कृषक साथी योजना को 2000 से बढ़ाकर 5000 करोड़ रुपए कर दिए गए हैं और इसी के साथ क्या किया गया, एक मिशन मोड बनाया गया। और इस मिशन मोड में कितने मिशन हैं? 11 मिशन हैं। मैं नाम ले देता हूं, आप वन बाय वन लिख सकते हैं। एक तो है राजस्थान सूक्ष्म सिंचाई मिशन, दूसरा है राजस्थान जैविक खेती मिशन, तीसरा है बीज उत्पादन और वितरण मिशन, फोर्थ है मिलेट प्रोत्साहन मिशन, फिफ्थ है संरक्षित खेती मिशन, सिक्स्थ है उद्यानिकी विकास मिशन, सेवेंथ है फसल सुरक्षा मिशन, एट है भूमि उर्वरकता मिशन, नाइन्थ है कृषि श्रमिक संबल मिशन, टेंथ है कृषि तकनीकी मिशन और इलेवेंथ है खाद्य प्रसंस्करण मिशन। ये 11 के 11 नाम मैंने आपको जब बजट का विश्लेषण दिया था उस समय पे उपलब्ध कराया था, तो इस वीडियो के बाद में अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसे भी देख लीजिएगा और ये 11 नाम जो हैं वो आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाएंगे। बजट 22-23 के अनुसार centre of excellence for millet की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो देखिए, जोधपुर के अंदर जोधपुर कृषि विश्वविद्यालय में 5 करोड़ रुपए का गवर्नमेंट यहाँ पे व्यय करेगी और उसी के साथ centre of excellence for millet की स्थापना की जाएगी। अब साथ में अगर हम लोग बात करें तो मिलेट ईयर कौन से वर्ष को घोषित किया गया है, आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। बजट 22-23 के अनुसार पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना में प्रदेश के कितने जिले आते हैं? तो देखिए, पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना या फिर eastern Rajasthan canal project ERCP के तहत राजस्थान के 13 जिले जो हैं इसमें शामिल किए जाते हैं, जैसे कि झालावाड़, बारा, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, दौसा, अलवर, जयपुर, अजमेर, टोंक। ठीक है, इन सभी के पेयजल और सिंचाई के लिए ये योजना कार्यरत रहेगी। अब इस योजना में एक छोटा सा हिस्सा, ठीक है, जो आगामी वर्ष गवर्नमेंट शुरू करने वाली है, वो हिस्सा कौन सा है? तो नवनेरा, गलवा, बीसलपुर, ईसरदा लिंक, बीसलपुर ईसरदा लिंक से रिलेटेड जो योजना है उसे गवर्नमेंट महलपुर बैराज से लेकर महलपुर बैराज एवं रामगढ़ बैराज को गवर्नमेंट अपने स्तर पे स्टार्ट करने जा रही है, जिसपे 9,600 करोड़ रुपए का गवर्नमेंट ने बजट आवंटित किया है, ठीक है। और इसी के लिए eastern Rajasthan canal project corporation, ठीक है, यानी कि परियोजना निगम का भी गठन करने का इस बजट में योगदान किया गया है। बजट 22-23 के अनुसार मुख्यमंत्री दुग्ध उत्पादक संबल योजना में अनुदान की राशि दो रुपए से प्रति लीटर से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? तो देखिए ये जो योजना थी वो स्टार्ट की गई थी 1 अप्रैल 2013 को। इसमें दो रुपए प्रति लीटर अनुदान दिया जाता था, जिसे बढ़ाकर अब गवर्नमेंट क्या कर रही है, पांच रुपए प्रति लीटर उपलब्ध करवा रही है। बजट 21-22, ध्यान से देखिएगा, 21-22 के संशोधित अनुमानों के अनुसार, चूंकि आप जानते हैं बजट के अंदर प्रीवियस ईयर का संशोधित अनुमान होता है, तो 21-22 के संशोधित अनुमान के हिसाब से राजस्व घाटा कितना है? तो देखिए यहाँ जो राजस्व घाटा है वो पैंतीस हजार छह सौ नवासी करोड़, ठीक है, और 36 लाख रुपए है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी है। ये किसके लिए है? प्रीवियस सेशन 21-22 के लिए है। सेम एज पूछा गया 2022-23 के अनुमानों के अनुसार राजस्व घाटा कितना होगा, तो 22-23 के अनुमान में जो है वो 23,488 करोड़ छप्पन लाख रुपए जो है वो यहाँ पे राजस्व घाटा हो जाता है। अब ये राजस्व घाटा कैसे निकालते हैं, तो आप यहाँ पे कह सकते हैं कि राजस्व घाटा इज इक्वल्स टू राजस्व व्यय माइनस राजस्व प्राप्तियां, ठीक है। इनको जब आप माइनस करेंगे तो जो आपके पास अमाउंट आएगा वो राजस्व घाटा कहलाएगा। Rajasthan Budget 22-23 में कृषि विकास और कृषकों के कल्याण हेतु किस नए बजट खंड को जोड़ा गया है? अब तक का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप मार्क कर सकते हैं। बजट के अंदर जो कृषि का नया पार्ट जोड़ा गया है वो फोर डी यानी कि चार द को यहाँ पे जोड़ा गया है। तो स्टूडेंट ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप सभी को पसंद आया हो। ऐसा ही इंपॉर्टेंट सेशन रेगुलर बेसिस पे देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं। चैनल पे आपके लिए weekly current affairs, rajasthan sujas, इन सभी के इम्पॉर्टेंट जो वीडियोस हैं वो हम लोग रेगुलर बेसिस पे आपके लिए अपलोड करते हैं, तो उन सभी को भी देखिएगा, आपको हेल्प करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।